अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, मज़े में होंगे। आज की मेरी वीडियो कैंपिंग से रिलेटेड है। हम लोग काफ़ी कैंपिंग करते रहते हैं। मेरे हस्बैंड को इसका कैंपिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ है और अक्सर हम लोग कहीं भी डेज़र्ट्स में या कहीं बीच पे चले जाते हैं और वहाँ पर हम अपना कैंप लगा कर अपने फ्रेंड्स के साथ हम लोग अक्सर वहाँ पे नाइट स्पेंड करते हैं और उसका बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। कैंपिंग करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, जैसे कि हमें कैंप की ज़रूरत होती है, हमें स्लीपिंग बैग की ज़रूरत होती है, उसके अलावा चूल्हा की और बहुत सारी चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है। तो मैं आज आपको उस शॉप पे लेके जाऊंगी जहां पर कि हम अपनी कैंपिंग की शॉपिंग करते हैं। मेरे हस्बैंड को कैंपिंग की चीज़ों का बहुत अच्छे से पता है, तो मैंने उनसे ज़रा रिक्वेस्ट की है कि मेरे व्यूअर्स के लिए ज़रा उनको एक्सप्लेन किया जाए कि कैंपिंग की शॉप पर क्या चीज़ें अवेलेबल होती हैं।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस वक्त स्टोर के अंदर एंटर हो चुके हैं और बड़ा ही यूनिक स्टोर है और इसकी जो ऑफरिंग्स हैं ये बहुत ही डिफरेंट हैं, क्योंकि बेसिकली इसकी जो टारगेट कस्टमर्स हैं वो आउटडोर लवर्स हैं। कैंपिंग से रिलेटेड बहुत सामान है और सऊदीया में ये ट्रेंड आ रहा है। पहले लोग बहुत ज़्यादा कैंपिंग पसंद नहीं करते थे, लेकिन अब रिसेंट टाइम्स में लोग जाते हैं, इक्विपमेंट बहुत बाय करते हैं और इन्जॉय करते हैं। आउटडोर जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी बड़ी बड़ी डिफरेंट किस्म की ऑफरिंग्स हैं। ये थोड़ा सा सेक्शन नाइफ्स का है, डैगर्स जिनको पसंद हैं वो उनके लिए एक आइडियल स्टोर है। काफ़ी डिफरेंट रेंज में इनके पास डैगर्स की वैरायटी मौजूद है। आ, इसी तरह आगे थोड़े से इलेक्ट्रॉनिक्स जिसमें इनके पास फ्लैश लाइट्स, टॉर्च। ये जो सेक्शन है ये इस वक्त एयर गन्स का है। एयर गन्स यहाँ पर पहले तो एक्सपर्ट्स के लिए अलाउ नहीं होती थी, लेकिन अब एक्सपर्ट्स भी ले सकते हैं और इसके लिए ये जो स्टोर है यही लाइसेंस प्रोवाइड कर देते हैं और लाइसेंस की वैलिडिटी फाइव इयर्स की होती है, नॉमिनल से चार्जेस हैं। और एयर गन्स की बहुत ज़्यादा वैरायटी तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको डिसेंट ब्रांड्स मिल जाएंगे जिसमें यूरोपियन, कैनेडा, usa के भी ब्रांड्स हैं। और जो मेन दो टाइप्स की एयर गन्स हैं, एक तो जो बैरल ब्रेक करके कन्वेंशनल एयर गन्स हैं वो भी अवेलेबल है, और जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है पीएसपी, ये भी सारी डिस्प्ले पे हैं। और ये काफ़ी एक नई रेवोल्यूशन है एयर गन्स में, क्योंकि इसमें आप इसको जो गैस फिल करते हैं और गैस सिलेंडर के साथ अटैच करके, और ये बिल्कुल ही डिफरेंट एक यूनिक एक्सपीरियंस है इसका और काफ़ी इसका ट्रेंड आ रहा है और यहाँ पे काफ़ी लोग पसंद करते हैं। अब आगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये डिफरेंट किस्म की कैटल्स यहाँ पे डिस्प्ले पे हैं, बड़ी फैंसी किस्म की कैटल्स हैं, क्योंकि सऊदीज़ का जो कैंपिंग का वे है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। जैसे कि मैं कैंपिंग पसंद करता हूँ जाना अपने फ्रेंड्स के साथ और बड़े हार्ड कोर किस्म की हम कैंपिंग करते हैं। हमारा ये होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सामान और लाइट वे से ना कैरी करें, रुक सैक में जितना सामान हम ले सकें। लेकिन इनके डिफरेंट ट्रेंड्स हैं। जब ये जाते हैं तो पहले इनके जो सर्वेंट्स होते हैं जाके पूरा कैंप सेट करते हैं बड़ा लेविश वे से, और उसके बाद सोफ़े लग जाते हैं और बड़ी एक से एक यूनिक चीज़ होती है। उसके बाद ये दोबारा ख़ुद ज्वाइन करते हैं। ये सेक्शन देखें, इसमें आपको सारे हॉट कुकर्स वगैरह नज़र आ रहे होंगे। ये बड़े हैवी ड्यूटी हैं जो कि आप नॉर्मल घर के में भी यूज़ कर सकते हैं। डिफरेंट साइज़ेज़ में अवेलेबल हैं, डिफरेंट जो इनका साइज़ यूजुअली लीटर्स में किया जाता है। और ये यूजुअली आप कैंपिंग पे भी जाते हैं क्योंकि ये मंदी बनाते हैं, बहुत ज़्यादा इनको पसंद है चावल और गोश्त, उसके लिए ये आइडियल है क्योंकि इसमें स्लो यानी कि हीट के ऊपर काफ़ी देर अगर ये रख दें तो बड़ी ज़बरदस्त इसमें कुकिंग होती है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी बहुत ज़्यादा वैरायटी है। इसके अलावा जो ये पैन्स हैं हॉट, ये बड़े हैवी वेट के हैं और इसकी भी वजह ये है कि जब इसमें आप पकाते हैं कुकिंग तो एक बड़ी यूनिक वे से कुकिंग होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेबल्स की बड़ी वैरायटी है इनके पास, फोल्ड फोल्डिंग टेबल्स। और कैंपिंग के लिए ये एक बहुत ही बेसिक यूटिलिटी है कि आप जब जाते हैं आपको टेबल्स की बहुत ज़रूरत पड़ती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इनके पास काफ़ी डिफरेंट वैरायटी है टेबल्स की, जो कि फ़ोल्ड होकर गाड़ी में इजीली आ जाती है। ये भी आप देख सकते हैं पैन, उसकी आप शेप से आपको अंदाज़ा होगा कि ये बड़ा ही हैवी किस्म का है और आ, आप सिंपली वुड फायर या चारकोल फायर के ऊपर इसको रखें, ऑटोमेटिकली उसके ऊपर हीट एब्जॉर्ब करेगा और बहुत देर तक ये गर्म रहेगा। और इसमें ना सिर्फ आप आराम से कुकिंग कर सकते हैं बल्कि खाना आपका बड़ी देर तक गर्म रहेगा। तो बहुत ही डिफरेंट और यूनिक किस्म की वैरायटी इनके पास है, जो कि आप अगर नॉर्मल स्टोर्स वगैरह पे के पास जाएंगे तो आपको ये नहीं मिलेगी। तो यही एक वजह है कि ये अपने कस्टमर्स को बड़े यूनिक वे से टारगेट करते हैं और जो लोग इनके पास आते हैं वो बड़ा कुछ ख़रीद के लेके जाते हैं। आप ये देख सकते हैं कि ये काफ़ी हैवी ड्यूटी ओवन था जो कि आप अपने साथ कैंपिंग पे भी ले जा सकते हैं और वहाँ पर भी इसमें यानी कि नान वगैरह और सारा कुछ लग सकता है। आ, ये सेक्शंस थोड़ा CHAIRS का है। अगेन CHAIRS भी एक बहुत मेन यूटिलिटी है कैंपिंग के लिए। CHAIRS की डिफरेंट वैरायटीज़ हैं जो कि फ़ोल्ड होके ईज़िली आपकी गाड़ी में आपके साथ जा सकती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगेन ये जो इनके कप्स हैं कहवा के और चाय के, ये बहुत ही फैंसी किस्म के हैं क्योंकि ये अरब लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। जैसे कि हमें आपको बताया था कि जब हम कैंपिंग पे जाते हैं तो हमारे पास स्टील, एलुमिनियम और इस किस्म की चीज़ें होती हैं, हैवी ड्यूटी और रफ़ टफ, लेकिन ये पसंद करते हैं डेलिकेसी को। और ये देखें कि जब ये सर्व होता है तो बड़े यूनिक वे से पक के सर्व होता है और बड़े ये शाहाना तरीके से बैठ के इसको एंजॉय करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इससे अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये स्पेशली जो अरब पीपल हैं उनको टारगेट भी कर रहे हैं। इसके अलावा डेफिनेटली जो बाकी लोग भी आते हैं वो भी अक्सर ट्रेंड फॉलो करते हैं इनके, जिस तरह ये इनका लाइफस्टाइल है वो बाकी इसको फॉलो करते हैं, तो वो भी डेफिनेटली यहाँ से कुछ चीज़ें बाय करते हैं। तो बहुत ही अब ये देखें दोबारा आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पे कप्स वगैरह, टेबल्स वगैरह बहुत हैं। अब ये देखिए इन्होंने ये बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे एक किस्म का पैक बना दिया है। इंस्टेड आप डिफरेंट चीज़ें इकट्ठी करें, अपने बैग में रखें, चार डिफरेंट बैग्स में होंगी। ये इन्होंने एक आपके लिए ऑलरेडी कैरिंग बैग बना दिया है जिसमें कैंपिंग पे सब फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। इसमें आपका स्टोव है, उसके साथ ब्यूटेन गैस यूजली यूज़ करते हैं वो है, और बेसिक आपके जो कुकिंग के नेसेसरी रिक्वायरमेंट्स हैं, चैनक हो गई, बाकी ये सब चीज़ें इन्होंने ऑटोमेटिकली इसमें बना दिया है। अब होता यह है कि जैसे कि ये सऊदीज़ हैं या बाकी अरब कंट्रीज़ के लोग हैं, इनको तो ये चीज़ें पसंद आती हैं, ये स्ट्रेट वे ख़रीद लेते हैं। हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है यहाँ से आइडियाज़ लेने की। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर ये बैग मैं ख़रीदूँगा, मैं इनमें ये चीज़ें नहीं लेके जाऊँगा, इनमें से इनमें से आधी चीज़ें मैं चेंज करूँगा, इसमें थोड़ी सी इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें आ जाएंगी, एक्स आ जाएगी और बाकी सारी ऐसी चीज़ आ जाएंगी। लेकिन आइडिया इतना अच्छा मिल गया है कि आप एक बैग बनाएं और ये बैग में आप सारी अपनी बेसिक सारी चीज़ें रखें और इसको ईज़िली कैरी कर लें। तो इस किस्म की शॉप्स में आके ना आपको ये बड़ा एडवांटेज मिलता है कि आपको ना एक डिफरेंट आइडियाज़ मिल जाते हैं जो कि आपके लिए बड़ा बेनिफिशियल होते हैं। अब आप ये देखें, ये एक चाइना की बनी हुई है जिसमें आप शुगर भी रख सकते हैं, ये टी के लिए भी यूज़ हो सकती है। अगेन अगर ये आप नॉर्मल घर में रखेंगे तो ये आप एज अ डेकोरेशन भी रख सकते हैं, लेकिन यूजुअली जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनका लाइफस्टाइल बड़ा डिफरेंट है, तो ये चीज़ें ये यूजली कैंपिंग पे लेके जाते हैं। ये इनकी सीट्स हैं। हम तो जहाँ पे चाहें आराम से चादर बिछाई, कारपेट बिछाया और बैठ गए, लेकिन ये लोग बहुत ही आरामदेह हैं। अब ये देखें कि ये सोफ़े की तरह सीट्स हैं और ये क्वाइट एक्सपेंसिव हैं। आप जिनमें से लेदर की भी आपको नज़र आएंगी।
दूसरी भी नज़र आएंगी। और अगर आप इसके ऊपर बैठ जाएं तो आपको यही फीलिंग आएगी जिससे आप बहुत ही कंफर्टेबल गाड़ी में बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर अगर आप नीचे घंटों भी बैठे रहेंगे आप थकेंगे नहीं। तो यही एक इनका स्टाइल है, ये इसके ऊपर बैठेंगे और इसके साथ कहवा एंजॉय करेंगे। अब आप ये देखें, जब इनके साथ इनके लोग जाते हैं तो वो अक्सर पूरे के पूरे बकरे, इवन के कैमल्स तक वहाँ पर ज़िबा करके कुक करते हैं। तो उसके लिए उनको काफ़ी लॉजिस्टिकली चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। अब ये देखें कि रेडीमेड सिंक है, जब आप गोश्त काटेंगे उसके साथ आप पूरा उसको बनाएंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो ये ऑटोमेटिकली ये ले जाएंगे और इसके साथ पानी अटैच हो जाएगा और ये सारा इजीली मैनेज कर सकेंगे। अब ये देखें कि कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह करने कैरी करने के लिए, आइसक्रीम आइस कैरी करने के लिए ये पोर्टेबल रेफ्रिजरेटर्स और फ्रिज हैं, यानी कि इसमें आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं, इसमें आप अपना एज अ रेफ्रिजरेटर भी यूज़ कर सकते हैं। और बड़े ही आराम से ये गाड़ी के साथ अटैच हो जाता है और गाड़ी की नॉर्मल जो आपकी आउटलेट्स होती हैं ट्वेल्व वोल्ट की, उसके ऊपर भी हो जाता है। और इसके साथ अदरवाइज़ इन्वर्टर्स मिल जाते हैं जो कि आपके ज़रा हैवी ड्यूटी होते हैं और ये <clears throat> आपके लिए बड़े हेल्पफुल होते हैं इसको चलाने के लिए। बड़े पोर्टेबल साइज़ के हैं। इसमें देखें ये सारा इसका डिस्प्ले जिसमें इलेक्ट्रॉनिकली आप इसका टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। और अगेन ये चीज़ें हैं थोड़ी सी कॉस्टली, लेकिन इनकी यूटिलिटी बहुत है। स्पेशली जब आप जाते हैं बाहर, आपके लिए एक बड़ी हैसल होती है कि आप कितने आइस बॉक्स कैरी करेंगे और कितनी बर्फ़ कैरी करेंगे। अगर आपके पास एक अच्छे डिसेंट साइज़ का रेफ्रिजरेटर है तो उसमें आपके लिए ये प्रॉब्लम बड़ी ईज़िली हल हो जाएगी। आप इसको बैटरी के साथ कनेक्ट करें और इसको फिर रिफ़िल करते रहें अपनी रिक्वायरमेंट के साथ। ये लाइट्स हैं टावर्स के साथ जो कि यूज़ होती हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये इसको जेरी कैन कहते हैं और बेसिकली इसमें आप एक्स्ट्रा फ्यूल भी कैरी कर सकते हैं, वाटर भी कैरी कर सकते हैं। और कैंपिंग पे पानी की बहुत ज़रूरत होती है और वैसे भी क्योंकि ये जाते हैं डेजर्ट्स वगैरह में, वहाँ पे तो पानी मिलता भी नहीं है, तो ये पानी तो कैंपिंग में बहुत ज़्यादा कैरी किया जाता है। और देख सकते हैं कि इनके कितने साइज़ हैं और ये सारा पानी कैरी होता है। इसके अलावा ये बेसिक टूल बॉक्स हैं, टू डिफरेंट किस्म के टूल्स हैं, लेकिन ये पोर्टेबल टाइप के हैं जो कि आप इजीली अपने साथ कैरी कर सकते हैं। फिर इसके बाद इनके पास एक फोर बाई फोर और ऑफ रोडिंग का भी सेक्शन है गाड़ियों का। आप अपनी गाड़ी मॉडिफाई भी कर सकते हैं अगर आप कैंपिंग पे जाते हैं, और अदरवाइज़ उसमें आपके पास बहुत एक्सेसरीज़ हैं जो कि गाड़ी के साथ बड़ी यूज़फुल हैं। आ, ये देखें, ये आपकी सर्च लाइट्स, टॉर्च और इस किस्म की सारी चीज़ें यहाँ पे पड़ी हुई हैं। अगेन कैंपिंग की बेसिक रिक्वायरमेंट्स है क्योंकि रात ये पूरी वहाँ पे रुकते हैं, लाइट की इनको बहुत ज़रूरी ज़रूरत होती है। ये एलईडी LIGHTS हैं जो कि बहुत ज़्यादा बिजली भी नहीं लेती, इजीली आपकी गाड़ी के साथ कनेक्ट हो जाती हैं और बहुत अच्छी लाइट होती है। यानी कि ये रॉड्स के साथ लगा लेते हैं और फिशिंग लाइन के साथ भी ये लग जाती है और पूरा आपका एरिया इतना लाइट हो जाता है जैसे आपका दिन का माहौल बन जाए और बड़ा ही खूबसूरत लगता है देखने में भी। तो ये बड़ी एक यूटिलिटी चीज़ है, ये सारी की सारी लाइट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसके अलावा ये सर्च लाइट्स हैं। अक्सर ये जाते हैं डेजर्ट में तो डेजर्ट में कुछ जानवर वगैरह भी हैं, ये हंट भी करते हैं, जैसे कि एयर गन्स भी आपने देखी हैं। तो ये काफ़ी यूज़ होती हैं इस किस्म की सर्च लाइट्स। एक तो नॉर्मल जब आप जाते हैं आपको वे के लिए भी ज़रूरत पड़ती है और वैसे आप नहीं तो हंटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि इनके पास बड़े डिफरेंट साइज़ के वाटर कूलर्स भी हैं जो कि अगेन आपको हेल्प करते हैं पानी कैरी करने के लिए। जैसा कि मैं पहले आपको बता रहा था कि ये यूजुअली जब भी कैंपिंग पे जाते हैं तो वहाँ ये गोश्त बहुत खाते हैं और ये पूरे का पूरा बकरा या कैमल वहाँ पे ज़िबा करके बनाया जाता है। तो आप ये देख सकते हैं कि इनके पास उससे रिलेटेड भी इक्विपमेंट है। ये देखें जैसे रॉड्स के साथ बना हुआ है, यहाँ पे ये पूरे का पूरा बकरा लटका सकते हैं और उसको साफ़ करके फिर पकाते हैं। आ, ये अगेन इसमें आपको फर्दर नज़र आएगा जैसे कि ये एक बहुत बड़ी साइज़ की चैनक है। आ, हम जाते हैं तो चाय कॉन्टीन्यूसली चलती है और ये बड़ा एक दफ़ा पानी गर्म कर लें बड़ी चैनक में, उसके बाद कोयलों के ऊपर रखते हैं, कॉन्टीन्यूसली सप्लाई आपको मिलती रहती है चाय की। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग यानी कि डिफरेंट किस्म की कैटल्स हैं जो कि बड़ी हेल्पफुल रहती हैं कैंपिंग के लिए। अगेन ये आप देख सकते हैं कि इनके पास पोर्टेबल बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे डिफरेंट किस्म के कुकिंग वेयर्स हैं पकाने के लिए, फिर इस इस किस्म के आपके यानी कि स्टोव्स हैं और इस किस्म की एक्सेसरीज़ हैं जो कि नॉर्मल आपको नज़र नहीं आती। क्योंकि मुझे कैंपिंग का काफ़ी शौक़ है तो मैं डिफरेंट वेबसाइट्स पे जाके कैंपिंग की जो चीज़ें हैं ढूंढता रहता हूँ। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि ये चीज़ें यहाँ पर जो डिस्प्ले में मिलती हैं ये आपको कैंपिंग की जो ऑनलाइन शॉप्स हैं वहाँ पर भी नहीं मिलती। तो इनफैक्ट अक्सर ये होता है कि मैं यहाँ पर ऐसी चीज़ें देखता हूँ, उनकी तस्वीर खींचता हूँ और जाके वेब पे फिर सर्च करता हूँ और उनकी यूटिलिटी चेक करता हूँ, क्योंकि अक्सर ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमें भी नहीं समझ आ रही होती कि उनकी क्या यूटिलिटी है। अब ये देखें, ये फ्राई पैन हैं, ये बड़े इंटरेस्टिंग हैं। स्पेशली अगर आपने इसमें ऑमलेट बनाना है, सिर्फ आप इसमें अंडा डालें, आ, उसके बाद सारे उसके बीच में सारी चीज़ें डाल के और इसको सिर्फ आग के ऊपर रखते हैं और इसको उल्टाएँ। कोयले के ऊपर वैसे भी कुकिंग जल्दी हो जाती है, तीन से चार मिनट लगते हैं और ज़बरदस्त किस्म का आपका ऑमलेट बन जाता है। वो भी आपको हम किसी डिफरेंट व्लॉग में आपसे शेयर करेंगे कि वो भी हमने एक्सपीरियंस किया हुआ है, तो वो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इनके पास कितनी डिफरेंट वैरायटी है और कॉन्टीन्यूसली आपको मैं चल रहा था और ये चीज़ें दिखा था। अब हम इसको सेकंड लेवल पे जा रहे हैं, इनका इनफैक्ट फ़र्स्ट लेवल पे, ये जो फ़र्स्ट फ्लोर है यहाँ पर इनकी टोटली डिफरेंट चीज़ें हैं। यहाँ पे बेसिकली इन्होंने डिस्प्ले पे कैंप्स लग, लगाए हुए हैं जो कि अगेन कैंपिंग के लिए एक एसेंशियल चीज़ है। चले आपको दिखाते हैं और इसका भी एक्सपीरियंस शेयर करते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये बहुत बड़ी शॉप है, हालांकि कॉन्टीन्यूसली मैं चल रहा था और फिर भी मैं इसको बड़ी मुश्किल से पूरा कवर कर चुका हूँ। अब आप ये देखें कि अगेन फ़र्स्ट लुक में आपको ये लगेगा कि ये ऑर्डिनरी सा एक बैग है, लेकिन जब आप देखते हैं इसको खोल के, अक्सर हम भी नहीं, हमें भी नहीं पता चलता कि क्या है, लेकिन कभी स्लीपिंग बैग है, कभी वाटर कूलर है, या कभी उसमें ऐसी चीज़ें आप ये देखें इसमें ऑलरेडी सेक्शंस बने हुए हैं। आप इसको डिफरेंट यानी कि कमोडिटीज़ के लिए ले जा सकते हैं क्योंकि इसके सेक्शंस हैं। आप इसमें स्पाइसेस रख सकते हैं, आप इसमें अपने किचन की बाकी यूटिलिटीज़ जो चीज़ें हैं वो रख सकते हैं और बड़ा इजीली आप उसको मैनेज कर सकते हैं क्योंकि ये ऐसे बॉक्सेस हैं जो कि बड़े इजीली देखें बीच में ये सेक्शंस बन जाते हैं। आपने सब इसको अटैच किया, अब इसके दो सेक्शंस बन गए। आप अपनी जो ची, सारी चीज़ें कैरी कर रहे हैं कैंपिंग वगैरह के लिए बड़े आराम से इसको ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं क्योंकि कैंपिंग में अगेन एक बड़ा चैलेंज होता है कि आपके पास स्टफ़ बहुत ज़्यादा हो जाता है और आपको ना स्पेस मैनेजमेंट बड़ी तरीके से करनी पड़ती है। तो ये आपके जो बैग्स हैं ये बड़े हेल्पफुल होते हैं, आप इसमें बहुत चीज़ें कैरी कर सकते हैं। अब आप ये देखें कि यहाँ पर ये TENTS हैं। TENTS की बहुत डिफरेंट वैरायटी है और बहुत डिफरेंट मटेरियल भी यूज़ होता है। कभी यहाँ पर ये ज़्यादातर ये जो लोग हैं ये थिक कपड़े का टेंट जैसे कि बहुत ही ज़्यादा हैवी ड्यूटी है और हैवी वेट का होता है क्योंकि ये तो गाड़ियों में कैरी करते हैं तो इनके लिए प्रॉब्लम नहीं होती। आप देख सकते हैं कि इन्होंने भी सेटअप कैसा बनाया हुआ है कि बीच में सोफ़े लगाए हुए हैं और कितने बड़े हैं क्योंकि अगेन हम यूजली जब जाते हैं तो हम टेंट जो होता है ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार लोग शेयर करते हैं या हमारे पास इंडिपेंडेंट TENTS होते हैं, लेकिन इनके पास ये इतने बड़े TENTS हैं कि ये आठ से दस लोग इजीली अंदर बैठ सकते हैं और अगेन जब ये बैठते हैं तो इनकी महफ़िलें चलती हैं और ये पूरी पूरी रात बैठ के अंदर एंजॉय करते हैं। इनफैक्ट इस किस्म के भी TENTS हैं जिनके अंदर ये आग भी जला लेते हैं सर्दियों के दिनों में। हालांकि जद्दा के इर्द गिर्द तो बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती, लेकिन रियाद, सेंट्रल पार्ट और ईस्टर्न पार्ट सऊदी अरेबिया के ऐसे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है और अगर आप कैंपिंग पे जाएं सर्दियों के दिनों में तो आपको एडिशनल चीज़ें कैरी करनी पड़ती हैं, वुड, चारकोल और थिक किस्म के आपके SLEEPING BAGS, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है, अदरवाइज़ आपके लिए सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है। तो ये सारी की सारी सारी चीज़ें इनके पास बड़ी अच्छी यानी कि डिफरेंट रेंज में अवेलेबल हैं। अब ये डिफरेंट किस्म का प्रेशर कुकर आपको दिखा रहा था। अगेन मुझे इसकी कंप्लीट पता नहीं है कि इसको कैसे यूटिलाइज़ करना है, लेकिन आपको एक आइडिया मिल रहा है कि इनके पास कितनी मुनफरिद किस्म की चीज़ें हैं। अब आप ये देख सकते हैं कि TENTS में भी इनके पास डिफरेंट वैरायटी है। अब ये लाइट वेट पैराशूट मटेरियल का है, इजीली कैरी हो सकता है और ये आपको नज़र आ रहा है कि हैवी ड्यूटी है और अगर इसको आप फोल्ड भी करें तो इसका वेट अराउंड 25 से 30 केजीज़ का बन जाता है और ये गाड़ी में ही कैरी हो सकता है। और इसको यानी कि इंस्टॉल करना भी कोई आसान नहीं होता, आपको दो से तीन लोग चाहिए होते हैं और उसके बाद ये इतने बड़े आप टेंट असेंबल कर सकते हैं।
ये छोटे TENTS हैं जो कि बाथरूम के लिए यूज़ होते हैं, क्योंकि और ये आप देख सकते हैं कि ये आपके लिए टॉयलेट सीट्स वगैरह भी पड़ी हैं। सऊदी अरेबिया में अभी भी जो कैंपिंग का ट्रेंड तो आया है, लेकिन जो पब्लिक प्लेसेस हैं वो फुली इक्विप्ड नहीं हैं लोगों के लिए। जैसे आप फॉर एग्जांपल यूरोप में जाएं या अमेरिका वगैरह में जाएं, वहाँ पर कैंपिंग प्लेसेस पे टॉयलेट्स और इस किस्म की जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं पब्लिक के लिए वो बहुत ईज़िली अवेलेबल होती हैं, लेकिन अभी सऊदीया में नहीं है। और स्पेशली जगह अगर आप मिडल ऑफ द डेजर्ट हैं, सी के ऊपर हैं, तो आपके लिए और फैमिली के साथ ये बड़ा चैलेंज हो जाता है। तो आपके साथ ये बड़ी फैसिलिटी है कि टॉयलेट्स के पूरे TENTS और उसका पूरा इक्विपमेंट है जो कि यहाँ पे अवेलेबल है और लोग कैरी करते हैं। आपकी प्राइवेसी भी रहती है और साथ में हाइजीन भी रहता है। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग किस्म का और बड़ा डिटेल्ड किस्म के इनके पास प्रोडक्ट्स हैं। सर्फिंग के लिए भी प्रोडक्ट्स हैं, क्योंकि ये जब सैंड में जाते हैं, सैंड ड्यून्स होते हैं ऊपर से नीचे, बच्चे बड़ा पसंद करते हैं वहाँ पे स्लाइड्स लेना, और इवन अडल्ट्स के लिए भी ये एक किस्म के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं जो कि ये सर्फिंग करते हैं, स्लाइड्स करते हैं और बड़ा फ़न होता है ये भी डेजर्ट में इनके लिए। ये देखें, ये और इनके पास कूलर्स हैं जिसमें टेम्परेचर कंट्रोल का टेम्परेचर मॉनिटरिंग भी है। ये सारा सेक्शन जो है TENTS और आपके आइस बॉक्स और इससे रिलेटेड चीज़ों का है। आप वैरायटी देखें, इनके पास कितने डिफरेंट साइजेस और कितने डिफरेंट मटेरियल में ये अवेलेबल हैं। अगेन ये थोड़े से डिफरेंट टाइप की कुर्सियाँ हैं, फोल्ड होके आ सकती हैं। यानी कि अगेन आप देखें कि कितना इजी है इसको कैरी करना। बैग है, आपने सिर्फ इसको खोला और खोल के यूज़ किया, बाद में पैक किया और इजीली आप अपनी गाड़ी में लेके चले गए। तो बड़ा ही यानी कि कैंपिंग को उन्होंने एक डिफरेंट डायमेंशन दे दी है और बड़ा इजी कर दिया है। SLEEPING BAGS की इतनी अच्छी वैरायटी है और इसके डिफरेंट टेम्परेचर रेटिंग है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप ज़्यादा सर्दी हो तो आप उस हिसाब से अपना स्लीपिंग बैग ले सकते हैं। इनके पास SLEEPING BAGS minus five degrees तक के भी पड़े हुए हैं, जो कि इतनी ज़्यादा यहाँ सर्दी तो नहीं पड़ती, लेकिन स्टिल एक अच्छा आपको फैसिलिटी मिल रही है। आप ये भी देख सकते हैं कि कितने ये थिक हैं, यानी कि कुछ लोग पसंद करते हैं थोड़ा फ्लफ़ी किस्म के स्लीपिंग बैग, तो डिफरेंट कस्टमर्स को ये डिफरेंट वे से टारगेट करते हैं और ये हर किस्म के प्रोडक्ट की ऑफरिंग करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि SLEEPING BAGS की भी कितनी वैरायटी है और TENTS की भी इनके पास कितनी डिफरेंट वैरायटी है। इसके अलावा कैंपिंग से रिलेटेड जो क्लोथिंग है वो भी थोड़ी सी स्पेशल होती है और स्पेशली आपको जैकेट्स की ज़रूरत पड़ती है जिसमें बहुत सारी पॉकेट्स होती हैं ताकि आप डिफरेंट किस्म के गैजेट्स और कैंपिंग एक्सेसरीज़ कैरी कर सकें। तो आप देख सकते हैं ये सारी प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो ये यहाँ पर हमारा टूर कंप्लीट होता है। अभी दोबारा हम नीचे जा रहे हैं, एक चक्कर हम और लगाएंगे और इसके अलावा इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में जब मैं कैंपिंग पे जाऊंगा और वहाँ की भी हम वीडियोस आपसे शेयर करेंगे, अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे फ़िशिंग की, कैंपिंग की, जो स्पेशली जो ओवरनाइट हमारा वहाँ पे स्टे होगा, कुकिंग करने की, तो इंशाल्लाह वो एक्सपीरियंस भी हम आपसे शेयर करेंगे। और साथ में मैं थोड़ा सा कैप्चर करूँगा क्योंकि हम अपना कैंप लगाते हैं और साथ में लोग दूसरा भी लगा रहे होते हैं और सऊदीज़ जब कैंपिंग करते हैं तो उनका एक बड़ा डिफरेंट स्टाइल होता है, जैसे मैंने आपको बताया। तो हम मैं कोशिश करूँगा कि वो भी आपसे थोड़ा कैप्चर करके शेयर करूँ। तो stay tune to my channel, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।